हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Play Store से कोई भी एप्लीकेशन, Play Store से कोई भी ऐप या गेम डाउनलोड कैसे करें, आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में इंटरनेट चालू कर लीजिए या नेट ऑन कर लीजिए। इसके बाद आपको अपने फ़ोन में Play Store को ढूंढना है। ये सबके फ़ोन में होता है, तो Play Store को ओपन करिए। अगर आपने नया फ़ोन लिया है या फ़ोन को रीसेट किया है तो पहले आपको इस पर आईडी बनानी पड़ेगी, तभी आप इससे कोई भी एप्लीकेशन या गेम डाउनलोड कर सकते हो। आईडी बनाने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको सर्च ऑप्शन मिलेगा या नीचे की तरफ सर्च ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे वो एप्लीकेशन का नाम लिखें या वो गेम का नाम लिखें जो आप डाउनलोड करना चाहते हो। जैसे कि यहाँ पे एक गेम है, मैं करता हूँ सबवे सर्फर। आप कोई और गेम भी ले सकते हो या एप्लीकेशन भी ले सकते हो। जैसे देख सकते हो आ गया है ये। अगर मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम डाउनलोड करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ। यहाँ पे इंस्टाग्राम करता हूँ मैं। अब इंस्टॉल करने के लिए आपको इसके नाम पे टच करना है और आपको मिलेगा यहाँ पे इंस्टॉल, इस पे टच करना है और आपका जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड होने लग जाएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपका नेट धीरे है तो इसमें टाइम लगेगा, वरना जल्दी से हो जाएगा। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो सिंपल अपने फ़ोन को एक बार एयरप्लेन मोड पे लगाइए और लगाने के बाद बंद कर दीजिए और आपका जो Play Store है उससे एप्लीकेशन या गेम डाउनलोड हो जाएगा। मेरा इंस्टाग्राम डाउनलोड हो चुका है और मेरे इस वाले पेज पे आ चुका है। अब मैं इंस्टाग्राम को यूज़ कर सकता हूँ आईडी बनाकर। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।